पिता पद की उपाधि और सम्मान की बहुत बहुत बधाई हो गुरुदेव।
धन्यवाद महाराज।
हमने आपकी पुत्री की सेवा के लिए विशेष दासियों के साथ समस्त सुख सुविधाओं की व्यवस्था कर दी है।
महाराज, एक ऋषि पुत्री को राजसी वैभव की आवश्यकता नहीं। राजमहल की अपेक्षा मेरी देव का अधिक मनोरंजन आश्रम में ही होगा।
गुरुदेव, बच्चे तो कुम्हार की मिट्टी की तरह होते हैं, उन्हें जिस सांचे में ढालो उसी में ढल जाते हैं।
महाराज, मेरी देव के प्रति आपकी चिंता और स्नेह देखकर मैं बहुत प्रसन्न हुआ।
परंतु हम आपसे प्रसन्न नहीं हैं गुरुदेव।
क्षमा महाराज, आप मुझसे प्रसन्न नहीं हैं?
आपका हमारे साथ सौतेला व्यवहार,
महाराज, आपके प्रति मेरा सौतेला व्यवहार ये असत्य है महाराज।
यही सत्य है गुरुदेव।
राजमहल के प्रति आप मेरी निष्ठा और श्रद्धा पे संदेह कर रहे हैं। तनिक आप अपनी रुष्टता की व्याख्या कीजिए महाराज।
जब देवी Jayanti ने देवेंद्र के उस प्रस्ताव को अस्वीकार ही कर दिया है जिसमें देवेंद्र ने देव के महोत्सव की बात कही थी, तो आप अपनी पुत्री देव का जन्मोत्सव आश्रम में क्यों मनाएंगे? ये समस्त राज्य आपकी कृपा से पालित है। आपके एक संकेत मात्र से बारहवें का यह आयोजन अविस्मरणीय बन सकता है।
इसकी आवश्यकता नहीं है महाराज। मैं आपका समर्थन लेकर देवी Jayanti के विचारों की महानता को धूमिल नहीं करना चाहता।
गुरुदेव, आप असुरों के राजगुरु हैं और इस राज्य का Dharmik नेतृत्व आप करते हैं, इसलिए इस राज्य का आप पर और आपका इस राज्य पर पूर्ण अधिकार है।
इस अधिकार ने मुझे सदा ही सम्मानित किया है।
देव का जन्मोत्सव आश्रम में होने से केवल मुझे ही नहीं बल्कि समस्त प्रजा को दुख होगा। क्या आप राजा और प्रजा दोनों को दुखी देखना चाहते हैं गुरुदेव?
कदापि नहीं महाराज,
तो आप देवराज Indra को संदेश भिजवा दीजिए कि आपकी पुत्री देव का जन्मोत्सव दैत्यलोक में होगा और इस भव्य समारोह में देवराज Indra और इंद्राणी सादर आमंत्रित भी हैं।
मैं आपकी इच्छा और आज्ञा दोनों का शिरोधार्य करता हूं।
गुरु पत्नी देवी Jayanti से मेरा निवेदन कीजिएगा कि वो मेरे इस निर्णय को अन्यथा न ले।
मैं Jayanti से आज ही विचार करूंगा महाराज। अब आज्ञा दीजिए महाराज।
दैत्य गुरु शुक्राचार्य को इस ब्रह्मांड में किसी से आज्ञा लेने की आवश्यकता नहीं है।
महाराज की जय हो।
क्या हुआ दासी? महारानी जी का स्वास्थ्य ठीक है
वही सूचना देने आई थी महाराज। महारानी जी को प्रसव पीड़ा प्रारंभ हो गई है।
क्या?
महारानी जी की हार्दिक इच्छा है महाराज कि आप उनके कक्ष के समक्ष रहे।
महाराज, मैं महारानी जी की इच्छा से सहमत हूं। आप उनका संबल बढ़ाइए।
अवश्य गुरुदेव।
भगवान शिव की कृपा से अब आप जल्द ही पिता के गौरव से गौरवान्वित होंगे। मेरा आशीर्वाद है ये शुभ घड़ी कुशलता से मंगल में प्रवेश कर जाए।
धन्यवाद गुरुदेव, किंतु मुझे क्षमा कीजिएगा।
महाराज, आप मेरी चिंता छोड़िए, मुझे आज्ञा दें।
बधाई हो महाराज, महारानी ने एक सुंदर राजकुमारी को जन्म दिया है।
हे ईश्वर, तेरा कोटि कोटि धन्यवाद। ये लो दासी।
महाराज की जय हो, राजकुमारी जुग जुग जिए।
महारानी जी, महाराज पधार रहे हैं।
महारानी, कहाँ है हमारी पुत्री?
यही तो है।
आपकी आंखों की शीतलता, हृदय की संतुष्टि,
कितनी सुंदर, कितनी कोमल, कितनी प्यारी है मेरी बेटी। महारानी, आज सिर्फ हमारी पुत्री का ही नहीं अपितु हम तीनों का जन्म हुआ है।
तीनों का जन्म,
क्षमा कीजिए महाराज, परंतु आपका और महारानी जी का जन्म तो।
अभी तक हम केवल महाराज थे, एक पुरुष, और आप महारानी, केवल स्त्री। किंतु इस नन्ही सी जान के आने के बाद हम माता पिता बने, अर्थात हम माता पिता का जन्म हमारी लाडली के साथ हुआ है।
पुत्री के जन्म से आप प्रसन्न तो है ना महाराज?
मैं कुछ समझा नहीं महारानी।
एक राजा को अपने राजकार्य और वंश चलाने के लिए पुत्र अर्थात राजकुमार की आवश्यकता होती है।
ऐसे लोग मूर्ख और अज्ञानी होते हैं महारानी, जो केवल पुत्र को ही अपना उत्तराधिकारी और वंशज मानते हैं। पुत्र पुत्री में भेद करना अधर्म है, पाप है।
यदि समस्त संसार के राजा महाराजा आपके जैसे सोचने लगे तो समस्त संसार स्वर्ग बन जाएगा।
मेरी पुत्री ही मेरा मान, मेरा सम्मान, मेरा यश, गौरव और मेरी उत्तराधिकारी है महारानी।
आपने सत्य कहा महाराज, ये अपने वंश के साथ दैत्य कुल का भी गौरव बढ़ाएगी।
दासियों, ये सब कुछ तुम्हारा है, आओ लेकर जाओ। दासियों लेकर जाओ और भर लो अपनी अपनी झोलियां।
महाराज, इन्हें आप ही दे दीजिए, इनका संकोच दूर नहीं होगा।
अवश्य। लो दासियों।
ईश्वर की लीला को भला कौन समझ सका है।
भाग्य भी तो उसी ईश्वर का लिखा होता है, फिर भला कोई भाग्य को कैसे समझ सकता है।
लेकिन मित्र, भाग्य का लिखा हुआ हम पढ़ तो नहीं सकते, लेकिन भाग्य जो खेल दिखाता है उसे दर्शक बनकर देख तो सकते हैं ना।
हम भी वही कह रहे हैं। आचार्य शुक्रदेव की पुत्री देवयानी और महाराज विश्वरवा की पुत्री का जन्म भले एक समय एक स्थान पर ना हुआ हो, परंतु दोनों के लक्षण, नक्षत्र इत्यादि में बहुत मेल जोल है।
दोनों की जन्म तिथियां स्पष्ट संकेत देती हैं कि भविष्य में इन दोनों में अटूट मित्रता रहेगी। सखी भाव की प्रधानता है इसमें।
एक दूसरे के प्रति समर्पण की भावना का विशेष लक्षण भी है इनमें।
परंतु कभी कभी ये मित्रता ईर्ष्या में भी परिवर्तित हो सकती है।
बंधु, इसमें लक्षणों का दोष नहीं है। शत्रुता और मित्रता तो मनुष्य के स्वभाव में जन्म से ही रहते हैं।
कुछ भी हो, आचार्य शुक्र और महाराज वृषपर्वा की दोनों पुत्रियां एक दिन दैत्य कुल के उद्धार का कारण और प्रमाण बनेंगी।
स्वामी, भैया मेरी बात सुनिए स्वामी, मेरे पास समय कम है स्वामी,
नहीं Jayanti, मृत्यु तुम्हारा वरण नहीं कर सकती। मृत्युंजय आचार्य शुक्र की भार्या हो तुम।
उन्हीं को कोई नहीं टाल सकता स्वामी।
ऐसी बातें देवराज की पुत्री को शोभा नहीं देती। आप देवयानी की जननी और आचार्य शुक्र की भार्या है। आपको अधिकार है जीवन और मृत्यु के साथ अटखेलियां करने का।
कृपया मेरी बात सुनिए स्वामी।
मुझे हमारी देव के साथ जीवन का आनंद लेने दो। तब तक आप यमलोक का विचरण करके आइए। मेरे पास मृत संजीवनी है।
मैं जानती हूँ, फिर जानती हूँ, किंतु प्रारब्ध के सामने सब असहाय हो जाते हैं स्वामी।
प्रारब्ध प्रारब्ध शुक्राचार्य की कुटिया से बंधा है। भाग्य और दुर्भाग्य का परिणाम अब उसके हाथ में नहीं है, और ये जानते हुए भी अपने प्राणों के संकट से भाव विह्वल हो रही।
मैं प्राण के संकट से व्याकुल नहीं हूँ स्वामी।
और ना ही पृथ्वी के नियमों से अनभिज्ञ हूँ, क्योंकि हर एक प्राणी को जाना ही पड़ता है स्वामी। यही मृत्यु लोक का नियम भी है और सत्य भी।
मैंने मृत्यु में विजय पाई है। मृत संजीवनी का मंत्र है मेरे पास। मृत संजीवनी के मंत्र से जब मैं दूसरों के प्राणों की रक्षा कर सकता हूं, तुम तो मेरे प्राण हो। अपने प्राणों की रक्षा मैं स्वयं करूंगा।
कदाचित आप समझ पाते स्वामी। स्वामी, आपके आत्मविश्वास का मुझे हर्ष है। आप अपनी पत्नी को मृत्यु का आनंद लेने भी कहते हैं, इसका भी मुझे हर्ष है। मेरे प्रति आपके भाव मेरे सौभाग्य की पराकाष्ठा है स्वामी। इन कुछ क्षणों के जीवन में ही आपकी भार्या ने अपने अनंत जन्म जी लिए।
देव।
ईश्वर करे आपकी मृत संजीवनी आपके साथ कभी विश्वासघात ना करे।
Jayanti, मेरी प्राण प्रिय, मुझसे तुम्हारी ये दशा देखी नहीं जाती। तुम्हारी रक्षा के लिए मैं सब कुछ त्याग दूंगा, परंतु तुम्हें कुछ होने नहीं दूंगा। आओ, मेरे अंक में समा जाओ।
स्वामी, मैं होने का आपके पास छोड़े जा रही हूँ।
प्रिय Jayanti, देव की चिंता छोड़ो। मानव सभ्यता में यह पहला उदाहरण होगा जब मृत्यु लोक से लौटकर पुनः कोई धरती पर आएगा।
मेरे बाद आप ही इसकी माँ, इसके पिता और गुरु होंगे स्वामी।
व्यर्थ की बातें मत करो प्रिय, तुम कहीं नहीं जाओगे। तुम्हें मेरे साथ रहना है जीवन पर्यंत।
स्वामी, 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 स्वामी।
शांत हो जाओ, कोई अश्रुपात नहीं करेगा। मेरी Jayanti को मृत्यु का आनंद लेने दो। साध्वी, इसे शांत कराओ। मुझे अपनी Jayanti के अनुपम सुख का अनुभव लेने दो।
Indra सुता Jayanti मेरी प्रिय, जी करता है कि तुम्हें मृत्यु का आनंद लेने दूं, किंतु अब तुमसे विरह वेदना सही नहीं जाती। मात्र कुछ क्षणों का विरह एक असहनीय पीड़ा बनके मुझे पीड़ित कर रहा है। मेरी प्रिय Jayanti, आओ मृत्यु के अंग से बाहर आओ। आओ प्रिय, तुमसे इस अनुभव पे बातें करूंगा।